नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल ज्योतिष जतन में। आज के वीडियो में हम आपको बैंगन के टोटके बता रहे हैं, जिसको आजमाने से एक ही नहीं कई समस्याओं से आप मुक्ति पा सकते हो। बैंगन के टोटकों से राहु केतु शनि के बुरे समय को आसानी से टाल सकते हो और बुरे समय को अच्छे समय में बदल सकते हो। इसके साथ हम बैंगन के टोटकों से कर्ज, शनि की साढ़े सती, कोर्ट कचहरी के चक्कर जैसी समस्या से तुरंत छुटकारा पा सकते हैं। कई बार देखा गया है किसी परिवार के सदस्यों के साथ कई अनेक अनहोनी घटनाएं घटित होती है, जैसे किसी परिवार पर दहेज उत्पीड़न का केस लगना, किसी झूठे आरोपों में जेल हो जाना, गृह क्लेश, सड़क दुर्घटना, अचानक व्यापार में नुकसान, घर में चोरी, अग्निकांड, अचानक कर्ज के जाल में फंसना, अचानक कोई घर में विपत्ति आ जाना। ये घटनाएं राहु केतु शनि की महादशा एक साथ आने के कारण घटती है। यदि किसी व्यक्ति के साथ ऐसी घटना घट गई हो परिवार में तो उन्हें संभल जाना चाहिए और घबराने की जरूरत नहीं है। आज के वीडियो में हम बैंगन के ऐसे टोटके बता रहे हैं जिसे घर में सुख समृद्धि, धन वृद्धि, कर्ज से मुक्ति, मान सम्मान, व्यापार, नौकरी में निश्चित ही सफलता प्राप्त होती है। शनि राहु केतु के बुरे समय से मुक्ति मिलती है। बैंगन के टोटके कभी भी खाली नहीं जाते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी दर्शकों से निवेदन करते हैं, आप चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को चालू करें, जिससे चैनल के वीडियो आप तक तुरंत पहुंचते रहें। बैंगन के टोटके श्राद्ध पक्ष में प्रदोष तिथि को नहीं करने चाहिए, इस बात का ध्यान रखना चाहिए। सबसे पहला उपाय है, शनिवार के दिन सुबह चार पीस साफ सुथरे बड़े बैंगन घर ले आएं। चारों बैंगन को दो दो टुकड़ों में काट लें। बाद में इन टुकड़ों को तिल के तेल में किसी बर्तन में डुबोकर एक घंटे तक रख दें। इस दौरान घर में पूजा पाठ अन्य कार्य कर लें। एक घंटे बाद तेल और बैंगन को किसी भी गाय को खिला दें। घर से निकलते समय मौन रहना है। गाय को खिलाने के लिए घर से निकले तो मौन रहना है। यह प्रयोग चार शनिवार तक करने से घर में सुख समृद्धि बढ़ती है, व्यापार नौकरी में आने वाली सारी बाधाएं दूर हो जाती है, जिसके प्रभाव से व्यक्ति धनवान बनता है। यह प्रयोग शनि के दुष्प्रभाव को दूर कर देता है। यही प्रयोग रविवार के दिन करने से राहु के दुष्प्रभाव को खत्म करता है और व्यापार में सफलता मिलती है। दूसरा उपाय है, चार बैंगन को चार गेहूं की रोटी में एक एक करके लपेट लें, फिर अपने घर में चारों तरफ घुमाकर उसे किसी भैंस को खिला दें। यह प्रयोग रविवार अमावस को करते रहने से अचानक धन की प्राप्ति होती है, व्यक्ति साधन संपन्न बनता है। तीसरा उपाय है, सफाई कर्मचारी को मंगलवार के दिन बैंगन का दान करने से मुकदमों में जीत होती है और जेल जाने की नौबत नहीं आती है। यह उपाय हर मंगलवार को करते रहें।
चौथा उपाय है, घर में काम करने वाले मजदूरों को या रिक्शा चलाने वालों को, सामान ढोने वाले पिट्ठू, जल्ली, कुली को बैंगन का दान करने से व्यापार में सफलता प्राप्त होती है। इस दान से बंद पड़ा व्यापार भी चलने लगता है। पांचवा उपाय है, शनिवार के दिन चार बैंगन और चार सिक्कों को अपने तकिए के नीचे रखकर सो जाएं। रविवार की सुबह उठते ही चारों बैंगन को गाय के बछड़े को खिला देना है और चारों सिक्कों को किसी भी गरीब व्यक्ति, भिखारी, मजदूर को दे दें, जो भी मिले उनको दान कर दें। इस प्रयोग से घर में सुख समृद्धि, धन संपत्ति में बढ़ोतरी होती है। व्यापार, दुकान, नौकरी में आने वाली बाधाएं समाप्त होती है, कर्ज से छुटकारा मिलता है। ये पांच उपाय हमने बताए, इसको जरूर आजमाएं। इसी के साथ हम आज के वीडियो से विराम लेते हैं। जय राम जी की।